Hello my dear friend, my name is Surabhi Singh और आज मैं आपसे बात करने जा रही हूँ current affair part MCQ two का। और इसमें क्या है कि पहले मैंने आपसे जैन टू अगस्त तक का एक करंट अफेयर का वीडियो डिस्कस किया है। उसके अलावा सितंबर, अक्टूबर और नवंबर तीन वीडियोस मैं आपके सामने लेकर आई हूँ। अप्रॉक्सीमेटली ढाई सौ तीन सौ पेज हो जाएंगे टोटल, बट क्वेश्चन इससे बाहर आने की पॉसिबिलिटी बहुत कम है। इतना आपका मोर देन इनफ है आपके इस cgpdtm और इसके अलावा ATI के भी एग्ज़ाम में, ठीक है। बट इन थ्योरीज को पढ़ने के बाद अगर आप ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं, जो अभी मैंने क्वेश्चंस पार्ट वन में और पार्ट टू में डाला है, तो प्लीज़ आप दोबारा जाओ और इन थ्योरीज को अच्छे से पढ़कर आओ, अच्छे से याद करके आओ। स्पेशली मैं स्पोर्ट्स का पार्ट कहूँगी क्योंकि स्पोर्ट्स इस बार थोड़ा डोमिनेटिंग रहा है 2023 में, बहुत ज़्यादा इससे न्यूज़ है। एशियन गेम्स, वर्ल्ड कप, आपका बैडमिंटन और बहुत सारे गेम्स हैं, मतलब एथलीट, तो ये डोमिनेटिंग फैक्टर है। इसके अलावा जो अगर मैं बात करूँ तो मैं अभी क्वेश्चंस जितने भी डाली हूँ, नोबेल प्राइज़, इन सबको बिल्कुल ये फिक्स्ड क्वेश्चंस हैं, आने ही आने हैं। cgpdtm में नहीं तो आपका ए ATC में आएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को बहुत ध्यान से सुनो और लास्ट तक जरूर देखकर क्वेश्चन सॉल्व करके मुझे बताओ आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। देखो, Booker Prize, who won the Booker Prize 2023? Paul Lynch, Anish Sharma, Chetna Maru और पॉल हार्डिंग। तो ये मैंने अपनी वीडियो में डिस्कस किया हुआ है कि जो बुकर प्राइज़ 2023 का है वो आपका पॉल लेंच ने वो जीता है। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, पॉल लेंच, ठीक है। याद रखना बुकर प्राइज़ आपका पॉल लेंच ने जीता है। फिर हम बात करते हैं ब्रिटिश एकेडमिक बुक प्राइज़, ठीक है। Brit, British academy book prize 2023 का चेतना माथुर, नंदिनी दास, पारुल लेंच और नन ऑफ द अबव। तो ये जो ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज़ है ये आपका नंदिनी दास ने जीता है। बुक का नाम भी आपको याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन दोनों बुक्स के नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि जो बुकर प्राइज़ जीती बुक जो पारुल ने लिखी है, पारुल लेंच ने लिखी है, उस बुक का नाम क्या है, और ब्रिटिश एकेडमी जो बुक प्राइज़ में नंदिनी दास जो जीती हैं, क्योंकि ये सारे मैंने अपने नोट्स में डाले हैं, तो ऐसा हो सकता है कि बुक का नाम भी पूछा जाए आपसे, ठीक है। Who won the Miss Universe 2023? Important question है, बिल्कुल पूछा जा सकता है। सुस्मिता सेन, आपका सैनिश पालक्योस, रॉनबेल गैब्रियल, हर, हरनाज कौर संधू। तो हरनाज कौर संधू आपका जीती थी दो साल पहले, इस बार अपना आपका जो जीती हैं वो आपका जीती हैं सैनीस पालक्योस, ठीक है। Option second will be the right one.
Who is the first female जज of Supreme Court of India? ठीक है, जस्टिस फातिमा बीवी, हेमा कोहली, इंदिरा बनर्जी, इंदु मल्होत्रा। देखो ये तो आपका स्टैटिक क्वेश्चन है, ठीक है, पुराना क्वेश्चन है, करंट अफेयर का नहीं है, बट ये करंट अफेयर का इसलिए बन जाता है क्योंकि जो आपकी फर्स्ट फीमेल जज थी सुप्रीम कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की, वो अभी अभी इनकी डेथ हुई है और वो है आपकी जस्टिस फातिमा बीवी, ठीक है। तो स्टैटिक का स्टैटिक न्यूज़ है, बट ये आपकी करंट अफेयर में इसलिए आ गई क्योंकि अभी ये 97 ईयर की ओल्ड में इनकी डेथ हो गई है, जस्टिस फातिमा बीवी। तो पूछा जा सकता है कि कौन था आपका सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का फर्स्ट फीमेल जज। सिलक्यारा बारकोट जो टनल है कहाँ सिचुएटेड है? देखो अब सिलक्यारा जो बारकोट टनल है ये भी अभी फेमस इसलिए हुआ है क्योंकि अप्रॉक्सीमेटली 17 वर्कर्स जो थे, ये आपके 41 वर्कर्स जो थे, आपके 41 वर्कर्स थे, ये यहाँ पर फंस गए थे, जो अप्रॉक्सीमेटली 17 डेज के बाद इनको निकाला गया है। तो जो ये बारकोट टनल है ये कहाँ पर है? Uttarakhand, Jammu Kashmir, Uttaranchal, Rajasthan. Answer you will take Uttarakhand, ठीक है। तो न्यूज़ इस तरीके से आ सकती है। Khelo India Para Games 2023 held between, जो आपका आ, आ, जो खेलो पैरा गेम्स था, अब देखो इसमें ही आता है आपका एशियन गेम्स, ठीक है, उसकी जो ड्यूरेशन है, पैरा एशियन गेम, इनकी जो ड्यूरेशन है, खेलो इंडिया पैरा गेम्स, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है, तो इन तीनों को अलग अलग इनकी डेट याद रखना। तो ये हुआ है टेंथ टू सेवनटीन दिसंबर के बीच में, या ऑप्शंस देखते हैं, twenty third September to third October, eight October to fifteen October, ten November to eighteen November. तो ये हुआ है आपका tenth December to seventeen December two thousand twenty three के बीच में हुआ है Khelo India Para Games two thousand twenty three. Comment section में आप मुझे बताओगे कि ये कहाँ पर हुआ है। नेक्स्ट मैं बात करती हूँ आपसे, official mascot of Khelo India Para Games का क्या था? रोशनी, उज्ज्वला, आरती, ज्योति। तो जो ऑफिशियल मास्कॉट था वो था आपके उज्ज्वला, ठीक है, उज्ज्वला आप देखना, इसको आप उज्ज्वला डालोगे ये क्या इमेज गूगल पे तो आपको इसकी इमेज दिख जाएगी, ठीक है। ये आपका ऑफिशियल मैस्कॉट था। ऑफिशियल मैस्कॉट आपको एशियन गेम्स और पैरा एशियन गेम्स का भी ध्यान रखना है। Who became the brand ambassador of Bengal? Mamata Banerjee, Rohit Sharma, Sourav Ganguly, Eknath Shinde. तो आपका जो ब्रांड एम्बेसडर ऑफ बंगाल बने हैं, ऑब्वियसली क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सौरव गांगुली, ठीक है। New article three thirty A, three thirty two A, three thirty four A, जो ये आपके न्यू आर्टिकल्स ऐड किए गए हैं, ये किस बिल के अंडर में ऐड ऐड किए गए हैं? तो अगर हम बिल देखेंगे, caste reservation bill, safety reservation bill, property reservation bill, women reservation bill, important question है ये आपका। वुमेन रिजर्वेशन बिल आया जिसमें बहुत सारे अमेंडमेंट्स किए गए थे, तो न्यू आर्टिकल्स ऐड किए गए हैं आपके three thirty A, three thirty two A, three thirty four A, ठीक है। इसमें आपका स्टेट लेवल पे, लोकसभा पे वुमेन को रिजर्वेशन दिया गया है, तो उसके बारे में ये सारे बिल्स हैं।
नेक्स्ट बात करते हैं G twenty summit, very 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 important. G twenty summit two thousand twenty four कहाँ होगा? देखो जी ट्वेंटी टू जो आपका टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में जो हुआ था वो आपका इंडिया में हुआ था, ठीक है। अब टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में जो होगा वो कहाँ होगा? इंडिया, यूएस, यूके, ब्राज़ील। तो जो टी जी ट्वेंटी समिट हुआ था आपका टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, वो आपका इंडिया में हुआ था, न्यू दिल्ली में, approximately seven to nine ten September approx. और जो G twenty summit two thousand twenty four हो रहा है वो आपका होगा ब्राज़ील में। जी ट्वेंटी समिट में क्या क्या डिस्कशन किए गए थे? अब ये जी ट्वेंटी ना होने की बजाय ये हो गया जी ट्वेंटी वन, कौन सी एक अलग कंट्री इसमें ऐड हुई है, ये सारी चीज़ें आप एक बार ज़रूर देख लेना। ऑपरेशन दोस्त 2023 launch by Indian government to help, important question है। ऑपरेशन दो, दोस्त किसके लिए हेल्प में निकाला गया? Turkey and Syria, Israel, Sri Lanka, Myanmar. तो जो ऑपरेशन दोस्त लॉन्च किया गया है वो टर्की और सीरिया के में जो भी इंडिया के लोग हैं उनको हेल्प करने के लिए ये लॉन्च किया गया है। Operation Kaveri helps the people from Sudan, Israel, Bangladesh, Syria. तो आंसर हो जाएगा आपका सूडान। सूडान में जो कुछ लोग हैं <coughs> उनकी हेल्प के लिए आपका ऑपरेशन कावेरी लॉन्च किया गया है। World largest Nataraj statue installed की नहीं होगा, इन होगा, राजस्थान, न्यू दिल्ली, वाराणसी, मुंबई। तो ये जो नटराज की जो स्टैचू है ये आपका न्यू दिल्ली में इसको लॉन्च किया गया था जी ट्वेंटी के समिट के टाइम पर, ठीक है। तो याद रखना इसको, जो लार्जेस्ट नटराज 28 फीट अप्रॉक्सीमेटली इसकी हाइट है, तो ये स्टैचू आपका न्यू दिल्ली में इंस्टॉल किया गया है। वर्ल्ड लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म गोरखपुर कहाँ पर है? Tamil Nadu, Mumbai and the fourth option is Karnataka. देखो ये क्वेश्चन शायद मेरे नोट्स में ना मिले, लेकिन इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं इसको एमसीक्यू के फॉर्म में लाई हूँ। तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ आपका कर्नाटका। श्री सिद्धारुद्धा स्वामी जी हबली स्टेशन का नाम है जिसमें आपकी सबसे लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म है, ठीक है। तो option four will be the right one जो कर्नाटका में है। दुरंत कप 2023 कौन जीता है? East Bengal, West Bengal, Mohun Bagan, none of these. तो दुरंत कप जो है वो आपका मोहन बेगन ने जीता है वेस्ट बंगाल को हराकर, ईस्ट बंगाल को हराकर। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 कब कहाँ पर हुआ है? Budapest Hungary, Hangzhou China, New Delhi India, Goa India. तो बुदापेस्ट, बुदापेस्ट हंगरी में आपका वर्ल्ड एथलेट चैंपियनशिप 2023 हुआ है और जिसमें गोल्ड मेडल जीता था कौन, पता होगा आपको। F I H men's hockey world cup 2023 winner कौन है इसके? बेल्जियम, इंडिया, जर्मनी और आपका नेक्स्ट ऑप्शन है पाकिस्तान। तो इसकी जो विनर है आपका मेंस हॉकी वर्ल्ड कप के हैं वो है Germany. Who won the tournament tournament Swiss Open? Satwik Chirag Dhruv, Satwik Chirag Dhruv, none of the above. तो जो आपका वर्ल्ड टूर्नामेंट आपका स्विस ओपन का था वो उसको जीता है सात्विक और चिराग ने, ठीक है। एशिया चैंपियनशिप, इंडोनेशिया ओपन और कोरिया ओपन, ये तीनों चैंपियनशिप जो और हैं इसके अलावा वो भी आपकी सात्विक और चिराग की जोड़ी ने, बैडमिंटन टीम की इस जोड़ी ने जीता है। Wimbledon men's singles one thirty six edition ये uh, किसने जीता है? नोवाक जोकोविक, कार्लोस अल्काजारा, मार्केटा, कोको गॉफ। तो ये जीता है आपका कार्लोस अल्काजारा। बहुत लोग इसको टिक करके आएंगे, नोवोक नोवोक आपका जोकोविक, बट नहीं, नोवाक जोकोविक ने बाकी सारी चीज़ें जीती हैं, like Australia Open, French Open और यूएस ओपन, ये तीनों इनका आपका नोवाक जोकोविक के नाम आया है, बट कार्लोस अल्काजारा ने आपका Wimbledon one thirty six edition man single में जीता है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना। Aditi Swami player is related to badminton, cricket, athlete, archery. तो अदिति स्वामी नाम बहुत हाईलाइट हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन्होंने आपका जो वर्ल्ड वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप है वो जीता है, इन्होंने गोल्ड मिला हुआ है। तो जो आपकी अदिति स्वामी है वो आपका आर्चरी स्पोर्ट्स से ताल्लुक़ रखती हैं। Who was the guest in Republic Day 2023? Egyptian Prep Abdul Fattah ECC, Ashraf Ghani, Abdul Hamid, Xi Jinping. तो ये आपका हो जाएगा इजिप्टियन प्रेसिडेंट जो हैं आपके अब्दुल फताह एल सीसी, ये आपके रिपब्लिक डे के गेस्ट थे। नेक्स्ट देखते हैं, which city which first city join the world cities culture forum? Important, very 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 important है। कौन सी पहली सिटी है जिसने वर्ल्ड सिटी कल्चरल फोरम को ज्वाइन किया है? राजस्थान, इंदौर, मुंबई, बैंगलोर। आंसर हो जाएगा आपका बैंगलोर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। आंसर फोर है ये, ठीक है। Jaya Verma Sinha the first women chairperson of कहाँ की? एग्रीकल्चर बोर्ड की, रेलवे बोर्ड की, जल बोर्ड की, एग्रीएशन बोर्ड की, ठीक है। थर्ड फोर्थ ऑप्शन थोड़ा रॉन्ग है, तो ये हो जाएगा रेलवे बोर्ड का क्वेश्चन। इसका अपोजिट भी आ सकता है, रेलवे बोर्ड की फर्स्ट चेयरपर्सन का नाम बताइए, तो आप बताओगे Jaya Verma. How many countries are adding in a BRICS 2023 from first Jan 2024? तो ब्रिक्स 2020 की जो हुआ था उसमें बहुत सारी कंट्रीज़ को ऐड किया गया है। कितनी कंट्रीज़ को और ऐड किया गया? पहले तो ये आपकी पांच कंट्री थी, Brazil, Russia, India, China और साउथ अफ्रीका। अब कितनी कंट्रीज़ को ऐड किया गया है? पाँच और, छः और, सात और, चार और, तो सिक्स और कंट्रीज़ को इसमें ऐड किया गया है, ठीक है। ये सारी आपकी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसको आपको ध्यान में रखना है। So that's it for the current affair आपका है। मैं अगेन आपसे कह रही हूँ, करंट अफेयर के लिए जो आपका एक जनवरी टू अगस्त की एक पीडीएफ है मेरे पास और एक आपका सितंबर, अक्टूबर और नवंबर है, ठीक है। इसमें से स्पोर्ट्स का कोई भी कॉलम आपको छोड़कर नहीं जाना है, नोबेल प्राइज़ का कोई कॉलम नहीं छोड़कर जाना है, और जो भी आपके ऑपरेशंस हैं वो सारी लाइक ऑपरेशन कावेरी, ऑपरेशन दोस्त और अजय, ये सारी चीज़ें बहुत बहुत प्रेडिक्टेबल क्वेश्चन है। इस ये सारे क्वेश्चन आने ही आने हैं, तो इन सबको प्रैक्टिस करके जाओ, आपके थर्टी में से ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मार्क्स आराम से स्कोर हो जाएंगे। और आपको नेक्स्ट वीडियो कौन से।
सब्जेक्ट कौन से टॉपिक का चाहिए उसे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए, सो दैट मैं फिर आपका या तो मैं McQ क्वेश्चंस कराऊं जनरल साइंस का, या फिर आपको जनरल साइंस की जो भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो है उसका समराइज रिवीजन चाहिए, तो इनमें से कौन सा वीडियो चाहिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो वो प्रोवाइड करूँगी। Thank you.